वेलकम तो जेमेट्रिक आर्ट पेज के बीच में एक पॉइंट रखिए और एक लाइन बनाईए और कमपास लेके 5 सेंटिमीटर का मेजरमेंट लेके नई तो आप 10 सेंटिमीटर का भी कर सकते हैं एक सरकल बनाना है अब हमें ये दोनों पॉइंट के बीच में एक पॉइंट चाहिए इसलिए हम जो 5 सेंटिमीटर का मेजरमेंट अलड़ी था ना कमपास में वही यूज करते हैं एसे दो सेड में मार्क करते हैं सरकल को क्रॉस करते हुए तब हमें ये दोनों पॉइंट मिलता है उससे हमें एवाला बीच का एक पॉइंट मिलता है इधर भी एक आप लाइन करके भी कर सकते ये पॉइंट लेने के लिए दूसरी तरीका भी है अगर ये 5 सेंटिमीटर है तो इधर 2.5 सेंटिमीटर का आप स्केल से मेजरमेंट लेके बना सकते है लेकिन रैंडम मेजरमेंट का सरकल है तो आपको कमपा सही करना पड़ता है अब देखे दो सरकल हो गया अब ये दोनों हाफ सरकल को हम एरेस किये और मैं पेंसे बना रहे हूँ अब तब पता चलता है आपको ऐसे हाफ हाफ सरकल करना है और बीच में रखके फूरा बड़ा सरकल था न वो करना है और इधर चोटे चोटे दो सरकल्स इस डिजाइन को कर्मा सिंबॉल भी बोलते हैं एक कर्मा से दूसरी कर्मा बनता है वो कर्मा से फिर से एक दूसरी कर्मा बनता है ऐसे endless circle है कर्मा का इसे आप अलग-अलग design में आपकी creativity के ऊपर dependent ऐसे कर सकते मंडला design भी कर सकते मैं और एक design भी सिखा रहीं आपको वैसे एक circle बनाना है अब एसे चार पॉइंट हमें लेना है ऐसे रखें पहले जैसा ही यह लेकिन अब थोड़ा अलग होता है देखें बीच का पॉइंट है ना उसके आजू बाजू में फास में और दो पॉइंट रखते हैं हम इदर और कमपास लेके इस पॉइंट क्रॉस करते हुए एक सरकल बनाते हैं दूसरी साइड में भी सेम अब इदर रखके डबल सरकल डबल लाइन हो गया ना इधर एसे आता है अब मैं पेंसे बनाती हूं आपको पता चलता है टिक से इसे इधर तक करना है बस यह लाइन को एरेस करते हैं इधर और एक तिंग आपको अवजर करना है जो सरकल का बाहर का लाइन था ना वो दूसरी सरकल का अंदर का लाइन बन गया देखिए अब बता चला ना अब बीज का पॉइंट में रखे बड़ा सा सरकल बनाते हैं लेकिन यह सरकल पूरा कम्प्लीट नहीं होता है बीज में थोड़ा सा ग्याब भी रहता है और एसे चोटे-चोटे सरकल भी रहता है इसी डिजाइन से भी आपके क्रियाटिविटी के हिसाब से आप अलग-अलग डिजाइन बना सकते हैं